जाहिन दोस्तों स्वागा था पर सिख्षा कमटी संग क्लासेस में दोस्तों आर्पी अप कास्टिबल का ग्रूप एबी और एप का फाइनल रियल्ट घोसित हो गया है और फिचकल डेट भी आ गई है और समय भी कम बचा है आपके अप्रेल के फर्ष्ट वीक में फिचकल चा है कि 6 गुणा कंडिडेट पास हों हमने आपको पहले भी उताया था कि 10 गुणा कंडिडेट फिचकल के लिए पुलाया जाएगा तो लगभख एक 14 गुणा तीनों गुरूप में कंडिडेट पास है तो आपको एक चीज़ बतारेते हैं कितने पोश्ट थी और कितने कंडि तीरपन नमबर में, 14 नमबर में, और हमारे पैचान में, अंठामन नमबर में, और 55 नमबर में, जर्नल कंडिडिट का, फीमेल कंडिडिट में हुआ है, तो चलए, आपको एक चीज़ और बता देते हैं, कि आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं क्या है तो channel को subscribe कर लें और बगल में आप bell icon की बटन को दबा लें जिससे आपको समझ समय में जानकारी मिलती रहें तो चलें सबसे पहले बात कर लेते हैं एक एक group की बात कर लेते हैं सभी group की जिससे आपको clear हो जाए कि फिचकल कब है और उनके भी बात करेंगे कि जिनका नहीं हुआ है क्योंकि आपको बता दें कि RPF SI में group E की second list आ चुकी है तो हार नामाने जिनका कटाप की बहुत सठीक नंबर है एक दो नंबर कम है उनका second list में नाम आएगा तो सबसे पहले कटाप की बात करने के लिए हम सबसे पहले बात करेंगे total vacancy की क्योंकि total vacancy जब आपको पता रहेगा तभी तो आपको clear होगा कि कितने candidate pass हैं तो कितने गुना है तो आप देख सकते हैं अगर total post की बात करें A group की हम बात करेंगे B group की बात करेंगे और E group की बात करेंगे तो आप देख लिजेगा total male की total देखिए 804 post है और female की total 927 post है A group में और B group में देखिए male में 440 और female में 712 post है और app group में male candidate के लिए ही बस seat थी female candidate के लिए कोई seat नहीं थी और 606 छट पोस्ट है तो चले एक एक ग्रूप का आप देख लिजे सबसे पहले मैं स्क्रीन साट लिया हूँ क्योंकि जो आपका लिष्ट आया है वो 300-400 पेच का है तो दिखाने में समय जादा लग जाता तो सबसे पहले एक ग्रूप की बात कर लेते हैं और एक ग्रूप की अगर बात करें तो एक ग्रूप की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो एक ग्रूप में देखिए अप्रेल के फश्ट बीक भी आपका फिचकल होगा और टोटल आपको बता दूं कितने कंडिडेट पास हैं तो 17,855 कंडिडेट पास हैं लगभग 11 गुना के पास 10.3 दो गु में ही होगा और आप देख लिजे ये भी गुरूप का है टोटल और टोटल अगर बात करें कितने कंडिडेट पास हुए हैं तो 11,899 लगभग 10.3 दो गुना इसमें भी पास हुए हैं आप टोटल जितने कंडिडेट पास हुए हैं और बटे में सीटों की संख्या करके साम दरेगा आप देख लीजीगा यहां सिर्फ मेल कंडिडेट के लिए वेकैंशी थी सिर्फ मेल कंडिडेट का इसमें नामाने कोई चांस नहीं है तो इसमें देख लेजिए टोटल कितने पास हैं तो 6769 टोटल पास हैं लगभग यहां 10.42 गुना पास हैं मतलब कह सकते है आपके एक ग्रूप जैसे नहीं हुआ है और अच्छा हुआ है ग्यारा कुना कंडिडेट पास हैं लगभक तीनों ग्रूप में अब एक ची आपको यह बताना चाहता हूँ जो कटाब के पास हैं वो फिचकल की तैयारी अभी से सुरू कर दें क्योंकि सेकंड लिष्ट उससे कहीं ज़्यादा फिचकल कठीन है तो इधर आप बात करेंगे तो कांस्टेबल पुरूस की और महिला दोनों की बात करेंगे और आपको बता दें तीन फिचकल है इसमें दौर होगी आपकी लंबी कूद होगी आपकी और उची कूद होगी आपको और तीनों फिचकल में आपको पास होना बहुत जरूरी रहेगा तो सबसे पहले पुरूस की बात कर लें तो 1600 मीटर की इनको दोड़, 1600 मीटर की दोड़ उनको 5 मिनट 45 सेकंड में दोड़ना है और इनको एक बात को यह दियान की उची कूद होगी और एक चीज़ यह दिहान में रखेंगे कि दोड़ में आपको एक चांस दिया जाएगा और लंबी और उची कूद में आपको दो दो चांस दिये जाएंगे आपको दो अपसर में पास होना जरूरी है और भरती में क्या होता है कि तीन चांस दिये जाते हैं लेकिन इसमें लंबी कुद और उची कुद में सिर्फ दो ही चांस दिये जाते हैं अब बात कर लेते हैं महिला कंडिडेट की तो 800 मीटर की इनकी दौड होगी और 3 मिनट 40 सेकंड में होगी इनका भी दौड है जिसे पुलिस का पेपर होता है तो 4 मिनट का टाइम मिलता है और 9 फुटकीन की लंबी कुद होगी और 3 फुटकीन की उची कुद होगी और सेम इनमें भी ऐसा ही रहेगा कि दौड में आपको एक चांस दिया जाएगा 800 मीटर दौडने के लिए और आपको लंबी कुद और उची कुद में सिर्फ आपको दो दो चांस दिये जाएगे और 3 फिचकल आपको पास होना जरूरी है और एक चीज यह भी बता दूँ कि जिन भी कंडिडिट का नाम आ जाएगा फिचकल मतलब वो किलियर कर लेंगे उनके बाद उनका मेडिकल होगा और मेडिकल के बाद उनका 100% नाम आ जाएगा क्योंकि आरपी अप में आज तक भी ऐसा हुआ ही नहीं है कि जिसका फिचकल के लिए नाम आया हो फिर वो मेरिट से बाहर हुआ हो क्योंकि सेकन लिस्ट भी आती है तो खुसकबरी है जो पचे हैं C और D ग्रूप बालों के लिए भी तो उनका भी रिजल्ट बहुत जल्द आने बाला है बहुत जल्द आपको सठीक कटाप के बारे एक वीडियो बना देते हैं हमने आपको डेट दी थी कि आपका 10 मर्च के पास आ जाएगा तो आज है आपका 13 मर्च तीन दिन लेट उसके लिए 6 मा चाहते हैं क्योंकि अभी एक जो लिष्ट बनाता है तो RRB ही बनाता है कोई एक जिक नहीं जान पाता पस अनुभाव के हिसाब से अनुमान बताया जाता है तो बहुत जल्द आपको कटाब बता देंगे और बता देंगे C और D ग्रूप बालें का रिजल्ट कब आएगा अनुमानित तो दोस्तों आप ने अभी तक मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सस्क्राइब कर लें और बगर में बेल आइकन की बटन है आप उसको दबाने जिससे आपको समय समय पर सही और सठीक जानकरी मिले और आपको अगर पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक जरूर करें थैंक्यू धन्यवाद